रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, अरविंदो घोष, रास बिहारी बोस, खुदी राम बोस, डोक्टर शामा प्रशाद मुखर जी, गुरुदेव रविंदनाथ टैगोर, प्रफुल चाकी, जगदीश चंद्र बोस की धरती की ओर से हम पुझे स्वामी जी महा महाराज को कोटी-कोटी नमन करते हैं, वंदन करते हैं, प्रणाम करते हैं, उस धरती की ओर से हम पुझे स्वामी जी महाराज का अभिनंदन करते हैं, जहां से वंदे मात्रम का अंकुर फुटा, उस धरती की ओर से पुझे स्वामी जी महाराज के चंड़ों में प्रणाम क शहीदों ने हस्ते हस्ते फासी का फंदा चुमा हस्ते हस्ते अपने सीने पर गोलियां खाई उस धर्ती की ओर से जहां मंगल पांडे ने पहली गोली चलाई उस धर्ती की ओर से 1757 के बाद सन्यासियों ने सबसे पहले जहां पर विद्रोग किया सबसे पहले अंग्रेजों की सत्ता को चुनोती दी पुझा स्वामी जी महराज का अभिनिंदन करते हैं पतंजली योग पीट, दिव्वे योग मंदिर ट्रस्ट और कृपालु देव आश्रम इन तीनों की अगर बात की जाए और बंगाल की बात की जाए तो बंगाल और दिव्वे योग मंदिर ट्रस्ट में आज से सो साल पुराना नाता है हमारे दादा गुरु, गुरुदेव कृपालु देव जी महराज और रास बिहारी बोस दोनों आपस में अंतरंग मित्र थे और रास बिहारी बोस का स्थान कितना बड़ा है उनको करांतिकारियों का पिता मैं कहा जाता है, उनको श्रे जाता है कि उन्होंने करांतिकारियों की फोज तयार की 1857 के बाद जब एक बार 50 साल तक ऐसा लगा कि कोई बड़ी शशस्त्र करांति नहीं हो रही है बड़ा कोई संगर्ष नहीं हो रहा है तो रास बिहारी बोस ने 1910 में उस समय ये योजना बनाई थी कि अब 1857 की जैसी दोबारा करांति करनी है और अब की बार जो करांति हो उस वो करांति 1857 की तरह आपूर्ण ना रहे अधूरी ना रहे संपूर्ण करांति करनी है ऐसे रास बिहारी बोस थे रास बिहारी बोस 1908 से लेकर 1915 तक भारत के अलग-अलग हिस्सों में रहे और उस दोरान वो देहरादून के वन विभाग में भी रहे वहाँ पर नोकरी करते हुए वो पुझ्य हमारे दादा गुरू करपालु देव महराज के लगातार संपर्क में थे जब दिल्ली में वायसराय के उपर बम फेका गया और उसके बाद जब पुलिस करांतिकारियों के पीछे पड़ी थी अंगरेज उनको ढूंड रहे थे जिस समय करांतिकारियों से पुलिस से डरकर करांतिकारियों को कोई शरण देने के लिए तयार नहीं था कोई उनके साथ बादचीत करने के लिए संबंध रखने के लिए तयार नहीं था उस समय आपका पतंजली योग पीठ आपका दिवे योग मंदिर ट्रस आपका कृपालु देव आश्रम एक ऐसा आश्रम था जिसने क्रांतिकारियों के कंदे से कंदा मिला कर कारे किया और उनका पूर्ण सहयोग किया और मुझे लगता है पुझे दादा गुरु कृपालु देव महराज जी के विचारों के सम्वाहक के रूप में पुझे स्वामी जी महराज यहाँ पर है और रास बिहारी बोस स्वामी विवेकानंद के विचारों के सम्वाहक के रूप में आप यहाँ पर है तो ये दोनों म वो कुरांति जो सो साल पहले अधूरी रह गई थी उसको अब पूरा करना है। एक बार कदम उठा ले तो जो पीछे नहीं हटाता ऐसे विक्ति के बारे में मानती थी जो एक बार सोच ले तो फिर उसको करके ही ठानता है ऐसे महान सेना पती नेता जी सुभाष्चंदर बोस की धर्ती है आजादी की लड़ाई में नेता जी सुभाष्चंदर बोस का योगदान कितना है एक छोटी सी घटना से ये स्पष्ट हो जाएगा भारत को जब 1947 में आजादी मिली उस समय इंग्लेंड के ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे मिस्टर एटली 1945 से 1951 तक वो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रहे उसके बाद 1956 में वो एक बार भारत घूमने के लिए आए और जब भारत घूमने के लिए आए तो पश्टिमी बंगाल में आए पश्टिमी बंगाल हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पीबी चक्रवर्ती कार्यवाहक राज्यपाल होते थे उनके राज्यपाल के आवास में वो ठहरे राज्यपाल महुदे ने चक्रवर्दी महुदे ने उन से बहुत सी लंबी बातचीत की अलग-अलग विश्यों के उपर बाचीत की जो अलग-अलग पुस्तकों में लिखी गई है छोटी सी जो उन्होंने बात की वो नेता जी के बड़े व्यक्तित्तों को उजागर करने के लिए काफी है चक्रवर्ती जी ने एटली से पूछा कि 1947 में आपने भारत को आजाद क्यों किया 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चला उसको आपने कुचल दिया था उसको दबा दिया था महात्मा गांधी का वह आंदोलन मुर्जा चुका था 1945 में विश्यू युद में विजय आपने प्राप्त कर ली थी विश्युद में बिटेन ने अमेरिका ने और आपके मित्र देसों ने पूरी विजय प्राप्त की थी और अब तो आपके पास प्रमाणू बम जैसे हथियार है आपने जो भारत में निर्मान किया है संसद का निर्मान किया है, राश्ट्रपती भावन का निर्मान किया है जितनी भी इमारते आपने बनाई है आज अंग्रेजों को गए हुए 65 साल हो चुके हैं आप देखते हैं कि उनकी सारी इमारते बहुत मजबूत बनी हुई है उनके डाक मंगले, उनके रेस्ट हाउस, उनके गैस्ट हाउस, उनके कलब सब बहुत मजबूत बने हुए हैं उनकी रेल की पट्रियां वो भी इतनी मजबूत है कि 65 सालों बाद चल रही है और आगे 100 साल तक चलती रहेंगी इसका मतलब यह है कि अंग्रेज 1947 में यह अंग्रेज 1947 से पहले बहुत जल्दी भारत से जाने के लिए नहीं आये थे उनकी योजना ये थी कि वो भारत को 100, 200, 500, 1000, 2000 सालों तक लूटते रहेंगे और लगातार अपना नोकर, अपना गुलाम बना कर रखेंगे तो जब चक्रवर्ती जी ने यह पूछा तो एटली ने जो उत्तर दिया वो सब के याद रखने योग्य है एटली ने कहा कि भारत को आजाद करने के वैसे तो कई कारण थे लेकिन उसमें जो सबसे बड़ा कारण था वो नेता जी सुभाष चंदर बोस था जब चक्रवर्ती जी ने पूछा कि नेता जी सुभाष चंदर बोस को तो आपने 1933 में देश निकाला दे दिया था उसके बाद वो तो 1941 में देश छोड़ कर चले गए थे तो फिर नेता जी इसका कारण कैसे हुए तो मिस्टर एटली बताते हैं वो कहते हैं कि नेता जी ने जो सबसे बड़ा काम किया वो ये किया हम भारत के उपर राज करते थे भारतिय सैनिकों की बदोलत भारतिय सैनिक ब्रिटिश राजमुकुट में शद्धा रखते थे और हमारे आदेशा नुसार चलते थे हमारे बिटेन के सैनिक कभी भी भारत में पचासी अजार से अधिक नहीं रहे जो दस बारा लाग की सेना थी वो सारी भारतिय सेना थी नेता जी ने जब आजाद हिंद फोज बनाई तो उन भारतिय सैनिकों की शद्धा बिटेन के राज मुकुट में नहीं रही ब्रिटेन की राज सत्ता में नहीं रही ये एक बड़ा कारण है एटली ने आगे बताया कि जैसे ही आजाद हिंद फोज ने भारत भारत के रास्ते से बर्मा के रास्ते से नागालेंड मनीपूर के रास्ते से भारत पर आकरमन किया और नेता जी ने जब चलो दिल्ली का नारा दिया तो उस समय भारत के अंदर जितने सैनिक थे भारत की नोसेना ने विद्रो कर दिया कराची, रंगून, मदरास, तमिलनाडू सब जगें नोसेना ने अपने हथियार डाल दिये और बंदुकों का मूँ अंग्रेजों की साइड कर दिया हर जगें, नोसेना के सारे जहाजों के उपर नेता जी का चित्र लगा दिया और जैहिंद के नारे लिख दिये और अंग्रेजों भारत छोडों के नारे लिख दिये तो एटली ने बताया कि भारत में बिटेश, बिटेन के राज की सबसे बड़ी जो रीड की हड़ी थी वो भारतिय सैनिक थे, नेता जी ने हमारी रीड की हड़ी को तोड़ दिया और आजाद हिंद फोज के संघर्ष के बाद पूरा देश ऐसे जलने लगा जैसे ज्वाला मुखी जल रहा है और हमें ऐसा लगा कि हम ज्वाला मुखी के मुहाने पर बैठे हैं अगर हमने जल्दी से भारत को नहीं छोड़ा, भारत को आजादी नहीं दी तो ये सब हमें जल आकर राक कर देंगे एक छोटा सा प्रसंग मैं और बताता हूँ नेता जी कितने बड़े नेता थे आप सब को पता है नेता जी ने 1942 में हिटलर से जाकर मुलाकात की, जर्मनी में वो गए, 16 जनवरी 1941 को वो भारत को छोड़कर अफगानिस्तान के रास्ते, रूस के रास्ते, जर्मनी पहुँचे और जर्मनी में उन्होंने हिटलर से मुलाकात की जब उनकी हिटलर से मुलाकात हुई, तो वो कितने बड़े स्वाब इमानी थे इस बात का प्रमान देखिए, हिटलर जिससे सारी दुनिया कापती थी, उसने अपनी एक आत्म कथा लिखी थी, माइन काफ के नाम से, उसमें भारत के बारे में और भारत के लोगों के बारे म कुछ गलत धारनाय गलत टिपनी लिखी हुई थी, नेता जी ने बड़ी निर्भिकता के साथ, हिटलर के सामने वो मामला उठाया और उससे कहा, कि भारत के बारे में जो आप सोसते हो वो भारत नहीं है, आप अगले संस्क्रण में इसकी सारी तुटियों को ठीक करें, ऐसा कहने की हिटलर के सामने एक दूसरे देश के सामने एक गुलाम देश का नागरिक, अगर ऐसा कहता है तो ये बहुत बड़ी बात है, और हिटलर ने नेता जी को क्या कहा, जर्मनी का एक शब्द है, फ्यूरर, फ्यूरर का आर्थ होता है, नेताओं का नेता, जर्मनी में जी कांग्रेस के अध्यक्ष बने और 1938 में जब नेता जी कांग्रेस के अध्यक्ष बने उसी समय दूसरा विश्वयुद शुरू होना प्रारंब हो गया था 1949 से शुरू हुआ तो नेता जी का एक अग्रह था सारे नेताओं से महात्मा गांदी जी से जवारलाल नहरू जी से स दुश्मन जब कमजोर हो उस समय उनके उपर प्रहार करना ठीक नहीं है नेता जी ये सोचते थे कि कैसे भी हो हमें अपनी आजादी लेनी है और आजादी कभी भी अहिंसात्मक तरीके से नहीं मिल सकती आजादी के लिए तो कीमत चुकानी पड़ेगी आजादी के लिए त पहली बार चुनाओ हुए गांधी जी ने अपने उम्मिद्वार के रूप में पट्टा भी सीता रमया को खड़ा किया और ये कहा कि पट्टा भी सीता रमया के रूप में कांग्रेस के अध्यक्षपद के लिए मैं खड़ा हूँ दूसरी और नेता जी खड़े हुए और क बट्टा भी सीता रमया की हार मेरी व्यक्तिगत हार है। अप्रेल 1949 में अंग्रेस को नेता जी ने छोड़ दिया था। नेता जी के बारे में जब कई बार ये कहा जाता है कि नेता जी का बलिदान कितना बड़ा है। गांधी जी और दूसरे नेता जेल में गए हैं लेकिन नेता जी ग्यारे बार जेल में गए हैं और जब ग्यारवी बार उनको कैद किया गया तो 16 जनवरी 1941 को वो अफगानिस्तान रूस के रास्ते जर्मनी पहुँच गए। आगे जर्मनी पहुँच कर जब उन्होंने देखा कि जर्मनी से कुछ नहीं हो सकता तो जापान में रास भिहारी बोस जी पहले से बैटे थे उन्होंने पहले से आजाध हिंद फोज बना रखी थी और 21 अक्तूबर को1943 को नेता जी ने रास भिहारी बोस जी ने आजाध ह पहारत के बाहर गठित कर दी और सारे अंग्रेजों को आक्रमनकारी घोशित कर दिया और सिर्फ सरकार घोशित नहीं की नो देशों से उसको मान्यता भी दिलवा दी ये नेता जी की सबसे बड़ी बुद्धी मानी थी महात्मा गांधी को यदपी दूसरे लोगों ने नेता जी का बहुत स्तिरिशकार किया लेकिन नेता जी की महानता देखिये उन्होंने सदेव सबका सम्मान किया महात्मा गांदी को राष्ट पिता का सबसे पहले संबोधन 6 जुलाई 1944 को तोकियो जापान के रेडियो संदेश में नेता जी ने दिया था रंगून के जुबली हाल में नेता जी ने नारा दिया था तुम मुझे खून दो मैं तुमें आजादी दूँगा और नेता जी ने उस समय दान का अववान किया था जब नेता जी ने दावन का अववान किया क्योंकि एक सेना को चलाने के लिए बहुत बड़े धन और संपत्ती की आउशकता होती है तो नेता जी के दान के अववान को सुनकर सभा में से जैसा ये ओडिटोरियम है उससे थोड़ा बड़ा ओडिटोरियम वहाँ पर था तो एक वेक्ति खड़ा हुआ और उसने अपनी एक करोड रुपे की पूरी संपत्ति नेता जी को दान कर दी और वो संपत्ति दान करने वाला वेक्ति कोई हिंदू नहीं था वो एक मुस्लिम वेक्ति था रंगून का एक मुसल्मान था जिसने एक करोड रुपे की संपत्ति नेता जी को दान की जब नेता जी ने उससे पूछा कि तुमने एक करोड रुपे की संपत्ती के रूप में अपना भूमी भवन घर परिवार सब कुछ दान कर दिया तो अब तुम क्या करोगे तो उसने कहा कि मैं खुद आजाद हिंद फोज में भरती होंगा मेरी पत्नी और बेटी रानी लक्ष्मिवाई रेजिमेंट में भरती होगी और मेरा छोटा बेटा नेता जी की बाल सेना में काम करेगा नेता जी जब सभा करते थे तो दान कैसे आता था इसको आप देख सकते हैं कि नेता जी जब सभा करते थे तो उसके लिए जब वो अववान करते थे नेता जी की सभा करते थे जब आयो जब उनको माला पहनाते थे सामन्न गेंदे के फूलों की माला जो उस समय सायद एक पैसे की दो पैसे की आती थी तो नेता जी उसको निलाम करते थे कि मेरी ये माला भारत माता के लिए निलाम की जाती है तो नेता जी की एक एक माला 35-35 लाख रुपे में निलाम होती थी लोग देश की सेवा के लिए दान देते थे पूरी दुनिया में राजनेतिक तोर पर और एक सेना नायक के रूप में नेता जी की थी उतनी बड़ी सोच और किसी की नहीं थी 1943-44 में जब पूरी दुनिया में महिलाओं को बहुत बुरी स्थिती में रखा जाता था महिलाओं को बहुत हिकारत की दिष्टी से देखा जाता था उस समय नेता जी ने रानी लक्ष्मिबाई रेजिमेंट बना कर महिलाओं को सम्मान दिया और माताओं बहनों ने भी अपने घर परिवार को छोड़ कर नेता जी की आजाद हिंद फोज में भरती होकर देश की लड़ाई लड़ी महत्मा गांधी से एक बार अंग्रेजों का एक बिटिश पत्रकार है उस समय होता था लूई फिशर जिसका नाम आपने भी सुना होगा उस से पूछा कि नेता जी के बारे में आप क्या सोचते हैं नेता जी के गायब होने के बाद पूछा तो महात्मा गांधी ने उस समय नेता जी के बारे में कहा कि नेता जी तो भारत के देश भक्तों के देश भक्त हैं 1947 में जब भारत का विभाजन हुआ तो विभाजन के बाद महत्मा गांधी को ये कहना पड़ा कि आज अगर नेता जी सुवाश्चंदर बोस होते तो भारत का विभाजन नहीं होता नेता जी की सेना में जितने सेनिक हिंदू थे उससे अधिक मुसल्मान थे और जितने हिंदू उन से प्यार करते थे उतने ही मुसल्मान प्यार करते थे नेता जी जब जर्मनी से जापान गए तो 90 दिन की तीन महिने की उनकी पंडुबी की आत्रा थी उस समय उन्होंने अपने सबसे भरोसे मन साथी के रूप में आबिद हसन को रखा था जो उनके नीजी सचीव के रूप में काम करता था नेता जी ने जब अपनी अंतिम उडान भरी 18 अगस्त 1945 को तो उनके साथ जो उनके साथ ही थे वो हबीबुर रह्मान थे वो खुद एक मुसल्मान थे नेता जी की आजाद हिंद फोज में हिंदू और मुसल्मान एक साथ बैट कर खाना खाते थे तो हिंदू और मुसल्मान नेता जी से बराबर प्यार करते थे अगर नेता जी जिंदा होते तो भारत का विभाजन नहीं होते ये महत्मा गांधी ने भी 1947 के बाद महसूस किया 1945 में जब आजाद हिंद फोज के 30-40 अजार सैनिकों को अंग्रेजों ने पकड़ लिया था तो लाल किले में उनके उपर मुकदमा चलाया गया और जब उनके उपर लाल किले में मुकदमा चल रहा था तो उस समय आजाद हिंद फोज के 3 मुक्ष सेना पती थे शाहनवाज हुसेन, मेजर पीके सैगल और गुरबक सिंग धिलो तो उस समय जब अंग्रेजों ने आजाद हिंद फोज के सैनिकों के उपर मुकदमा चलाया लेकिन नेता जी की आजाद हिंद फोज के साथ जब नेवी ने विद्रो कर दिया और पूरा देश खड़ा हो गया तो 1945-46 में उन्होंने दोबारा वकालत का चोगा पहन लिया और उन्होंने कहा कि आजाद हिंद फोज को मैं बचाऊंगा तो आजाद हिंद फोज के सैनिकों की तीन केटेगरियां बनाई गई वो लोग जो मत्र भूमी की रक्षा के लिए लड़े तीन केटेगरिया बना कर कुछ को जेल में रखा गया कुछ को छोड़ दिया 1947 के बाद उन में से आदे सैनिक पाकिस्तान चले गए और आदे सैनिक भारत के अंदर रहे पाकिस्तान में जो सैनिक गए उनको पाकिस्तान की सेना में तुरंत नोकरी पर रख लिया गया दुर्भाग्य की बात ये है आप जानेंगे तो आपको आश्चरे होगा भारत के अंदर जो आजाद हिंद फोज के सैनिक रहे उनको भारत ने यह कहकर मना कर दिया कि इनको हम सेना में नहीं रख सकते ये तो विद्रो ही सैनिक है आज भी इंडिया गेट पर उन सैनिकों के नाम लिखे हुए है जो अंग्रेजों की सेना में रहते हुए किया मनिपूर कोहिमा के बीहडों में भारी बरसात में बिना खाने के बिना पानी के बिना दवाओं के और बिना हत्यारों के युद्ध किया उनकी कोई भी समर्थी पूरे देश में नहीं है अब एक अंतिम बात नेता जी उनिस सो तेतालीस में जब उन्हों आजाद हिंद सरकार की घोशना की तो सरकार नेता जी ने बना ली थी और उस समय नेता जी को पता था कि मैं जो काम कर रहा हूं उससे देश को आजादी तो 100 प्रतिशत मिलेगी मना देश तो 2-3 साल में आजाद होने वाला है लेकिन नेता जी की चिंता एक दूसरी थी वो ये सोचते थे कि देश तो आजाद हो जाएगा लेकिन देश की आजादी के बाद अगर अंग्रेजों की यही ववस्थाएं चलती रही तो देश के 33 करोड लोगों को न्याए नहीं मिलेगा तो उस समय भारत की शिक्षा ववस्था को चिकित्सा ववस्था को अर्थ ववस्था को कृशी ववस्था को सारी ववस्थाओं को ठीक करने के लिए 1943 से ही उन्होंने अलग-अलग विद्वानों के दल बनाने शुरू कर दिये थे और उनको आस्ट्रिया में, बुल्गेरिया में, चेकोसलाविया में, फ्रांस में, जर्मनी में, रूस में, हंगरी में, आयरलेंड में, पोलेंड में, रूमानिया में, स्विटजर लेंड में, तुर्की में, युगोसलाईया में अलग-अलग देशों की विवस्थाओं का अध्यन करने के लिए भेज दिया था माना नेता जी सुभाष चंदर बोस ये चाहते थे कि 1947 के बाद अंगरेजियों का पूरा तंत्र बदले ये तो दुर्भागे की बात है कि नेता जी चले गए वो तंत्र वैसा ही चलता रहा आज नेता जी के सपने को पूरा करने के लिए उस तंत्र को बदलने की आउशकता है जिसका आववान पुझ्य स्वामी जी महाराज कर रहे हैं भाईयो और बहनो उनिस सो तेतालीस में नेता जी ने दिल्ली चलो का नारा दिया था पुझ्य स्वामी जी महाराज ने भी आज फिर से दिल्ली चलो का नारा दिया है नेता जी के उसी सपने को पूरा करने के लिए उसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए उसी भारत को शक्तिसाली बनाने के लिए तो नेता जी को आदर्श मानते हुए और पुझ्य स्वामी जी महराज के अंदर नेता जी के अधूरे सपने को पूरा करने वाले विक्ति के रूप में देखते हुए आपको और हमें संकल्प लेना है कि अब 9 अगस्त तक हमें विराम नहीं लेना विश्राम नहीं लेना लग